अस्सलाम वालेक। मुराखतुम लाहिव बरकातु। जी महतरम आपका सवाल है कि किसी इनसान के लिए शादी में सर पर सहरा बाधना ये कैसा है? दूले का शादी में सर पर सहरा बाधने का शरीयत में क्या हुख्म है? ये आपका सवाल है तो देखिए इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमारी शरीयत में एक उसूल है उस उसूल को जानना जरूरी है अगर वो उसूल आपको मालूम हो गया तो ये सवाल या हिस्से मिलते जुनते बहुत सारे सवाला आपकी समझ में आ जाएंगे और उनका शर शरीयत का वो वसूल ये है कि जो शरीयत के अखकाम है उन अखकाम को दो हिस्सों में तक्सील किया गया है शरीयत के जो अखकाम है उन अखकाम की दो किसमें है एक किसम है अबादात और दूसरी किसम है आदात अबादात का मतलब वो आमाल जिनको हम अबादत समझ करके करते हैं और जिन्हें हम अल्लाहबुलालमीन की रिजा उसकी खुश्नूदी और उसका तकर्रूब हासिल करने के लिए जिन आमाल को हम करते हैं उसे अबादत कहा जाता है जैसे हम नमाज पढ़ते हैं ये अबादत है हम पुरान पढ़ते हैं ये अबादत है हम दुआ करते हैं ये अबादत है हम हज करते हैं जकात देते हैं रोजा रखते हैं ये सारी चीजे अबादत है कोई भी आमल जब वो आमाल जो अल्लाह पुलालमी का तक्रूब हासिल करने के लिए उसकी रिज़ा और खुश्मूदी हासिल करने के लिए किये जाएं और जिन्हें हमारी शरीयत में अबादत कहा गया है तो इन आमाल अगर ये इस किसम के आमाल है या अखकाम की ये जो पहली किसम है जिसे मैंने अबादत के नाम से जिकर किया तो इसके लिए जरूरी है कि अबादत को साबित करने के लिए हमारे पास कोई दलील होनी चाहिए क्योंकि अबादत में असल है अलुमा कहते हैं अबादत में असल है खुरमत यानि हर अबादत हराम है सवाय इन अबादतों के जिनका हुक्म हमारी शरीयत के अंदर आ गया है अब मिजाल के तोर पर जोहर की नमाज चार रकाद पढ़ना ये फर्ज है अब चार रकाद के इलावा अगर कोई पढ़ना चाहे पाँच रकाद पढ़ना चाहे तो हम उससे कहेंगे कि ये चायज नहीं है क्योंकि हमारी शरीयत में सिर्फ चार रकाद वारिद हुआ है अब कोई भी अबादत जब कोई इनसान करेगा तो उसके लिए उसके पास दलील होनी चाहिए किताबों सुन्नत से तो अबादत में असल ये है कि हर अबादत करना हराम है सिवाए उन अबादतों के जिसका हुक्म हमारी शरीयत में वारिद हो गया है और जो किताबों सुन्नत से साबित हैं तो ये अबादत का हुक्म हो गया अब दूसरी किस्म जो मैंने बताया अहकाम की वो दूसरी किस्म है आदाद आदाद का मतलब वो चीज़ हैं जो हम अपनी रोजमर्रा की जिन्दगी में करते हैं और जिनका तालुक अबादत से नहीं है और जिन्हें आप तोर पर हम अबादत समझ करके नहीं करते हैं जैसे मिशाल के तोर पर कपड़ा पहनना किस कलर का हम कपड़ा पहनेंगे किस डिजाइन का सिल्वा करके हम कपड़ा पहनेंगे इसी तरह से शादी बियाख के अंदर बहुत सारे रस्मों रिवाज होते हैं जो कि अलग-अलग इलाके में अलग-अलग रस्मों रिवाज होते हैं तो ये सारी चीजें हम और आप कोई भी इसको अबादत समझ करके नहीं करता है बलकी इनका तालुप आदात और आराद से है इसका तालुप आदत और गुर्फ से है हर उर्फ में हर मुच्टमा में हर बिया में और हर आलाके में अलग- sitzen एक ये की आदते होती हैं क्योंकि वहां के आदात के खिलाफ है वहां के और्फ के खिलाफ है तो आदत ये दूसरी चिसम जो है आदत की हुई तो आदतों में असल ये है कि हर आदत जायज है सिवाए उन आदतों के जिनकी खुर्मत पर दलील आ गई है यहां पर आप इस नुक्ते पर गोर कीजिए क्योंकि इस फर्क को समझना ज़रूरी है कि हमने अर्ज कि अबादत में असल ये है कि हर अबादत हराम है सिवाए उन अबादतों के जिनका सुबूद किताब और सुन्त से मिल जाए लेकिन आदतों में हर आदत जायज है सिवाए उन आदतों में जिनके हराम होने की किताब और सुन्त में दलील हो जाए गोया कि कोई इंसान अगर कोई कपड़ा पहन रहा है किसी खास कलर का तो उसको ये साबिक नहीं करना होगा कि ये खास कलर पहनने के लिए शर्यवत में दलील आई है बलकि जो शखस ये कह रहा है कि खास कलर पहनना जायज नहीं है उसको दलील लानी पड़ेगी या शादी तो ये शादी प्याग का मामला है और जो आपने सवाल किया इस सवाल का तालुक भी आदाग से है शादी प्याग में जो रस्मो रिवाज होते हैं वो इबादत नहीं है बलकि वो आदत है अब हम इ इन मामलात में हम ये देखेंगे कि क्या ये जो शादी प्याग में जो रस्मो रिवाज अदा किये जाते हैं क्या इनकी हुरमत पर या इनके जायज नहुने पर हमारी शरीयत में कोई दलील है हमारी शरीयत में इनसे मना किया गया है या नहीं तो हर वो रस्मो रिवाज जो हमारी शरीयत के किसी हुक्म से ना टकराए और जिसमें कोई शरी ममानियत ना पाई जाए वो जाइज है तो जैसे मिसाल के तोर पर जो आपने मसला जिक्र किया और जो सवाल आपने पूचा सहरा बाधना ये एक तरह से आदत है बहुत सारे इलाके हैं जहां पर अगर दूला सहरा बाध ले तो उसको आप समझा जाएगा और बहुत ताज़िब की नगासे लोग उसको देखेंगे और लेकिन बाद इलाके ऐसे हैं जहां पर ये विवाज है कि दूला सहरा बाधना तो इन इस तरह की चीजों में वहाँ पर जहां पर ये कांट किया जा रहा है वहाँ के आदाप और आराफ का इतबाल किया जाएगा अगर वहाँ के मुझतमा में वहाँ की सुसाइटी में सहरा बादना कोई आयब नहीं है तो ये आयब नहीं माना जाएगा हाँ कोई ऐसा अमल अगर शादी बियाह में किया जा रहा है जिसकी मुमानियत आई है हमारी शरीयत में तो वो अमल हराम होगा जैसे बहुत सारी जबोबर शादी बियाह में लोग गाने बाजे का और सीकी का डांस का और दुनिया भर की फहाशियों का भी बंदोबस्त करते हैं और तो अगर कोई ये कहें कि ये इसका तानुक आदात से है तो और आदात में ये है कि असल ये है कि सारी आदते जायज है सवाए उनके जिन पर शरीयत ने जो है खर्मत की कोई दलील वारिद की है तो हम कहेंगे कि ये जो गाने बाजे हैं ये जो फखाशिया में ये जो बे पर्दगिया होती हैं शादी प्याह में और जिसको लोग रसम और रवाज का नाम देते हैं ये हमारी शरीयत में जायज नहीं है लहाजा हर वो चीज, हर वो औरुफ या हमारा हर वो अमल जिसका तालुक आदाद से है अगर उसकी हुर्मत पर शरीयत में कोई दलील आई है तो वो हराम मानी जाएगी लेकिन अगर उसकी हुर्मत पर कोई दलील नहीं है तो उसको करने में कोई ममानियत और कोई कबाहत नहीं है लहाजा यह जो सहरे के सिल्सले में आपने सवाल किया है इसका तालुक भी तुर्फ और आदस से है और इसमें कोई शरी ममानियत या कोई शरी कबाहत नहीं है लेहाजा इसके जायज होने में कोई शक नहीं है सहरा बादना जायज है वाल्लहु आला बिस्तवाब असलाम अलेकूं वार्खमतु ल्लाहि वर्कातो नाजरन एक्राम इसलामिक टिवी इस चेनल को अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है बराए महरबानी इस चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हर दिन की अपडेट के लिए इसके साथ ही एक बेल एक गंटी का निशाना आएगा उसे आप जरूर प्रेस करें और उसे दबा कर आप हमारे साथ तावोन फर्माएब आपके इस चेनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है और मजीद वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूटिब चेनल को सब्सक्राइब करें फजजाकुम ल्लाहु खेरा